हेलो एवरीवन, मैं हूं kiran shahpuri और ये है आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। ये टेंथ जनवरी से लेकर सिक्सटीन जनवरी तक की आपकी टैरो रीडिंग्स हैं, टैरो प्रिडिक्शंस हैं। और सबसे पहले अगर अभी तक आपने इस चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। इसके साथ साथ अगर आप डेली tarot reading में इंटरेस्टेड हैं तो आप मेरा इंस्टा पेज भी विजिट कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और दूसरी बात, इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं। Sun sign, moon sign, ascendant या फिर नाम के हिसाब से भी राशियाँ होती हैं, उसके अकॉर्डिंग भी आप इस रीडिंग को देख सकते हैं। और अगर आप मुझसे पूछेंगे तो मैं आपको यही कहूँगी कि जिस साइन को आप अभी तक फॉलो करते आ रहे हैं या फिर जिस साइन के हिसाब से आप अभी तक अपनी रीडिंग्स को देखते आ रहे हैं, सुनते आ रहे हैं, आप उसी साइन के हिसाब से इस रीडिंग को देखें। तो चलिए जी शुरू करते हैं कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल।
तो चलिए Aries, आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो आप लोगों के लिए प्रोफेशनल फ्रंट के लिए कार्ड्स हैं five of cups reverse and discipline. और देखिए फाइव ऑफ कप्स रिवर्स के कार्ड को अगर आप देख पा रहे हैं तो इसमें फाइव कप्स हैं, तीन गिरे हुए हैं और दो खड़े हुए हैं। और देखिए इस कार्ड का मतलब यही होता है कि कुछ चीज़ें हमारे हिसाब से नहीं चल रही हैं और कुछ चीज़ें हमारी लाइफ में बहुत अच्छी हैं। और देखिए ज़िंदगी भी कहीं अच्छा और बुरा, खुशी और गमी का ही एक मिक्सचर है। लेकिन क्या होता है ना, कभी-कभी बहुत खुशी होती है, कभी-कभी इतनी खुशी नहीं होती है। और इस वीक के लिए आप लोगों के लिए दोनों ही चीज़ें रहती हुई दिख रही हैं, यानी कि कुछ चीज़ें आपकी लाइफ में काफ़ी अच्छी हैं और कुछ चीज़ें अगेन मैं कहूँगी कि आपके हिसाब से नहीं हो रही हैं, उनको लेकर कुछ इश्यूज़, कुछ मसले हैं। और यहाँ पे देखिए Aries, हम किस चीज़ पे फोकस करते हैं वही चीज़ हमारी लाइफ में इंक्रीज़ भी होती है। देखिए आपके घर के आसपास दो पार्क हैं, हम ऐसे भी कह सकते हैं कि एक पीछे है आपके घर के और एक आपके घर के सामने है। आप जिस गार्डन को पानी देंगे, जिस गार्डन में आप खाद डालेंगे, जिसको आप नरिश करेंगे, वही ग्रो भी करेगा। तो यहाँ पे देखिए पॉजिटिव और नेगेटिव हमारी लाइफ का एक हिस्सा है। और जिस एनर्जी को अगेन मैं कहूँगी कि हम पानी डालते हैं, हम खाद डालते हैं, वही हमारी लाइफ में मल्टीप्लाई भी होती है। तो नटशेल में फिर से कहूँगी कि इस कार्ड का यही मतलब है कि जो भी चीज़ें अच्छी आपकी लाइफ में हैं, अगर आप उनके ऊपर फोकस करेंगे तो ये वीक आपका बहुत अच्छा जाएगा। और जो चीज़ें आपकी लाइफ में आपके हिसाब से नहीं चल रही हैं, आप उन पे फोकस करेंगे तो आप परेशान रहेंगे। और देखिए Aries, आप लोगों के लिए ये कार्ड रिवर्स है, तो बहुत सारे Aries एक पॉजिटिव फ्रेम ऑफ माइंड में ही रहते हुए दिख रहे हैं। जो भी चीज़ें आपके हिसाब से नहीं चल रही हैं, कहीं आप उन पे इतना फोकस नहीं कर रहे हैं। और देखिए इस कार्ड का एक मैसेज अगर हम देखें तो यही होता है that all is not lost. और फिर से जब हम उस चीज़ पे फोकस करते हैं, उस चीज़ पे हम काम करते हैं, तो हम अपनी लाइफ को बहुत ब्यूटीफुल बना लेते हैं। और देखिए यहाँ पे डिसिप्लिन का कार्ड एक दो चीज़ें कहता है।
कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि पीछे आप थोड़ा सा अपने गोल पे फोकस नहीं कर पा रहे थे, कहीं आप कंसंट्रेट नहीं कर पा रहे थे, आपकी काफ़ी एक डिस्ट्रैक्टेड सी एनर्जीज थी, इसीलिए ये इश्यूज़, ये मसले भी आपकी लाइफ में हुए। और कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि अगेन जो भी ठीक ठाक आपकी लाइफ में है उसी के ऊपर बहुत ज़बरदस्त एक फोकस करते हुए, एक डिसिप्लिन अपनी लाइफ में मेंटेन करते हुए, सब डिस्ट्रैक्शंस को हटाते हुए आप आगे बढ़ रहे हैं। और देखिए Aries, अगर आप ऐसी एनर्जीज़ में रहेंगे तो कोई दुनिया की ताकत आपको सक्सेस अचीव करने से नहीं रोक सकती है। और अब देखते हैं Aries की पर्सनल फ्रंट में क्या हो रहा है। तो देखिए पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए queen of pentacles and the clinging के कार्ड्स हैं। और देखिए क्लिंगिंग के कार्ड में बहुत ही क्लियरली फायर है, तो ये कार्ड कहीं फायर एलिमेंट की बात करती है और फायर का कहीं ड्यूअल करेक्टरिस्टिक होता है। वैसे तो देखिए हमारी लाइफ में हर चीज़ में ही ड्यूअलिटी है, लेकिन इस कार्ड में फायर है तो हम फायर एलिमेंट की बात करेंगे। तो देखिए स्पेशली सर्दियों में जब फायर होती है हमारे आसपास तो एक लाइट होती है, एक वार्मथ होती है। रात को भी देखिए जैसे ही आप माचिस या फिर कोई भी आग वाली चीज़ जलाते हैं तो लाइट आती है और वार्मथ भी आती है और वो बहुत अच्छी लगती है हमें, कहीं एक कोजी सी फीलिंग देती है, कहीं हमें एक कंफर्ट भी देती है। लेकिन जब हम इस आग के बहुत करीब जाते हैं तो कहीं वही आग हमें जला भी देती है। और देखिए इसी थ्योरी पे शमा और परवाने की भी कहानी बेस्ड है। शमा फीमेल एनर्जीज़ को रिप्रेजेंट करता है और अट्रैक्शन को भी रिप्रेजेंट करता है, और परवाना कहीं शमा की तरफ अट्रैक्ट होता है और जैसे ही शमा के बहुत पास जाता है जल जाता है। तो देखिए नटशेल में ये कार्ड कहता है कि हो सकता है कि कोई आपकी डिज़ायर है, कोई आपकी विश है जिसको लेके आप बहुत पैशनेट हो रहे हैं, बहुत ज़्यादा एक अगेन मैं कहूँगी कि फीलिंग्स और इमोशंस उसी डिज़ायर के लिए आप महसूस कर रहे हैं। तो यहाँ पे देखिए इस कार्ड का मैसेज यही है कि अगर इस डिज़ायर को आपने अपने ऊपर हावी होने दिया या फिर आप बहुत इमोशनल हुए, बहुत सेंटिमेंटल हुए, बहुत ज़्यादा ऑब्सेसिव आप इस डिज़ायर के लिए हुए, तो आप आगे जाके या इस वीक भी काफ़ी परेशान रह सकते हैं। लेकिन अगर आपने इन फीलिंग्स को अपने ऊपर हावी नहीं होने दिया, आपने अपने आप को बहुत ज़्यादा एक ऑब्सेसिव एनर्जीज़ में नहीं आने दिया, या मैं कह सकती हूँ कि वो जो एक ऑब्सेसिवनेस होती है उसको अगर आपने पॉजिटिवली डील कर लिया, कंट्रोल कर लिया, तो देखिए आप अगेन मैं कहूँगी ठीक रहेंगे। और देखिए वैसे भी डिज़ायर्स और विशेज़ हमें रखनी चाहिए, क्योंकि जब तक हम डिज़ायर नहीं रखेंगे तब तक हमारी डिज़ायर पूरी भी नहीं होगी। लेकिन हमने बहुत ख्याल रखना है कि हम बहुत ऑब्सेसिव इन्हीं डिज़ायर्स के लिए ना हों, हम थोड़ा सा एक बैलेंस मेंटेन करके रखें। देखिए यहाँ पे डिसिप्लिन का कार्ड अगेन वही चीज़ बोल रहा है कि एक डिसिप्लिन लाइफ में रखना, एक बैलेंस लाइफ में रखना हर चीज़ के लिए बहुत बहुत इंपॉर्टेंट होता है। क्योंकि देखिए फिर से मैं कहूँगी कि जब हम इस ऑब्सेसिव एनर्जीज़ में आ जाते हैं तो कहीं हम सोचने समझने की शक्ति खोते हैं, कहीं हम क्लियरली नहीं चीज़ों को देख पाते हैं और हमारे डिसीजंस, हमारी चॉइसेस रॉन्ग होती हैं, हम रॉन्ग डायरेक्शन में जाते हैं और फिर हम परेशान होते हैं। और शायद इसीलिए देखिए यहाँ पे क्वीन ऑफ पेंटिकल्स रिवर्स का कार्ड कहता है कि कहीं you know हो सकता है कि आप बहुत प्रैक्टिकल रियलिस्टिक होना चाह रहे हैं, लेकिन इसी डिज़ायर की वजह से आप नहीं हो पा रहे हैं, या फिर थोड़ा सा फाइनेंशियल या पैसे से रिलेटेड आपका नुकसान हो रहा है, या मैं कह सकती हूँ कि आपका इस वीक कहीं थोड़ा सा खर्चा भी होता हुआ दिख रहा है। और हो सकता है कि मटेरियलिस्टिक टैंजिबल चीज़ों से रिलेटेड अगेन उतना कंफर्ट, उतना एक सिक्योरिटी आप नहीं महसूस कर रहे हैं। तो देखिए ये वीकली रीडिंग है, वीकली रीडिंग में बहुत बड़े कोई मसले नहीं होते हैं। ब्रॉडली स्पीकिंग अगेन अगर मैं क्वीन ऑफ पेंटिकल्स रिवर्स के कार्ड को देखूं तो ये कार्ड कहता है पैसा आपके हाथ से जाता हुआ दिख रहा है और यहाँ पे देखिए खर्चा काफ़ी सारे लोगों के लिए ज़्यादा रह रहा है। मटेरियलिस्टिक टैंजिबल पैसा मनी पे आप ज़्यादा फोकस करना चाह रहे हैं या कर रहे हैं। एंड देखिए गाइडेंस से आप लोगों के लिए फिनिक्स का कार्ड है और ये कार्ड कहता है how is that for a happily ever after. तो देखिए ये कार्ड भी वही कह रहा है जो मैंने आपको अभी कहा कि जो भी चीज़ें आपकी लाइफ में आपके हिसाब से नहीं चल रही हैं, अगर आप उनको अपने ऊपर हावी होने देंगे तो आप परेशान रहेंगे, और अगर थोड़ा सा आप इन चीज़ों से ऊपर उठ जाएंगे और पॉजिटिव साइड पे फोकस करेंगे तो कहीं you know एक सक्सेस, एक अचीवमेंट, एक विक्ट्री भी आप अपनी लाइफ में लेकर आएंगे। और देखिए अगर इसी चीज़ को आपने अपनी पूरी लाइफ के लिए मेंटेन कर लिया तो देखिए आप हमेशा ही खुश रहेंगे, या मैं कह सकती हूँ कि बियॉन्ड द पॉइंट आपको कभी भी कोई भी चीज़ परेशान नहीं कर पाएगी। क्योंकि देखिए Aries होता क्या है ना कि हमारी एक्सटर्नल लाइफ में जो भी हो रहा हो उसको लेकर हम अपने माइंड में अपने आप को क्या कहते हैं या फिर हम उसका मेंटल रिप्रेजेंटेशन क्या बनाते हैं, वही डिसाइड करता है कि हम परेशान रहेंगे या फिर हम खुश रहेंगे। देखिए दुनिया में कोई ऐसा इंसान नहीं है जिसकी लाइफ में कुछ इश्यूज़, कुछ मसले नहीं हैं। और अगर आप थोड़ा सा you know इस वीडियो के बाद ऑब्जर्व करेंगे तो जो लोग खुश हैं वो सिर्फ इसीलिए खुश हैं क्योंकि वो उन चीज़ों पे फोकस कर रहे हैं जो चीज़ें उनकी लाइफ में अच्छी हैं, और उन चीज़ों पे फोकस नहीं कर रहे हैं जो चीज़ें उनकी लाइफ में अच्छी या फिर उनके हिसाब से नहीं हैं। और जो लोग परेशान हैं वो सिर्फ़ और सिर्फ इसीलिए इतने ज़्यादा परेशान हैं क्योंकि वो जो चीज़ें उनकी लाइफ में ठीक नहीं हैं सिर्फ़ और सिर्फ उन्हीं पे ही फोकस कर रहे हैं। और देखिए इतनी सी बात को अगर हम समझ लें और अपनी लाइफ में अप्लाई कर लें तो फिर से मैं कहूँगी कि बियॉन्ड द पॉइंट हम परेशान नहीं होंगे। एंड Astrology से आप लोगों के लिए कैंसर साइन का कार्ड है और इसके हिसाब से वाइट कलर इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेगा एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा मंडे।
तो ये था Aries आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट हुआ, कितना आप कनेक्ट कर पाए।